Hello and welcome back to all dear students. आज हम पढ़ने वाले हैं NCERT के क्वेश्चन। चैप्टर है हमारा aldehyde ketone and carboxylic acid. तो फटाफट पहला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित पदों या शब्दों से आप क्या समझते हैं, प्रत्येक का उदाहरण दीजिए। पहला टर्म है बच्चों साइनोहाइड्रीन। दिमाग लगाओ, साइनो मतलब साइनाइड, हाइड्रीन मतलब OH।
Cyanide O H
क्लियर? तो साइनोहाइड्रीन यानी आपके पास साइनाइड और OH होना चाहिए। ऐसी किससे रिएक्शन कराओगे कि साइनोहाइड्रीन बन जाए? सोचो, आपके पास कार्बोनाइल कंपाउंड है, एल्डिहाइड है, कीटोन है, आप किससे रिएक्शन कराओगे कि साइनोहाइड्रीन बने? तो हम
aldehyde
कार्बोनाइल कंपाउंड तो ले लिया, सी डबल बॉन्ड हो, आपको इसकी रिएक्शन करानी है हाइड्रोजन साइनाइड से, HCN।
हाँ।
अब आपको दिमाग लगाना है HCN is weak acid, तो अब HCN weak acid है तो फिर ये HIN देगा ही नहीं, तो काम चलेगा नहीं, तो हम यहाँ ले लेते हैं कोई बेस, स्ट्रॉन्ग बेस जो आपको OH आयन दे, तो ये फटाफट आपको साइनाइड आयन दे देगा। नाउ होना क्या है, तो C डबल बॉन्ड हो आपका O पे स्प्लिट हो जाएगा, तो O नेगेटिव और C पॉजिटिव, और हाइड्रोजन साइनाइड में H प्लस साइनाइड माइनस।
Positive minus
अब आपको प्रोडक्ट देखना है, तो आपके पास प्रोडक्ट क्या आ रहा है, O के साथ H और C के साथ CN।
C N
एक ही कार्बन पे OH, एक ही कार्बन पे CN, इसको हम पढ़ेंगे साइनोहाइड्रीन।
cyano
क्लियर? और प्रैक्टिस के लिए आप एसिटल्डिहाइड से बनाएंगे। आप एसिटल्डिहाइड की रिएक्शन करा दो हाइड्रोजन साइनाइड से इन प्रेजेंस ऑफ बेस, और देखो क्या बनता है। क्लियर? एसिटल्डिहाइड लेंगे, इसकी रिएक्शन कराएंगे hydrogen cyanide, H plus C N minus, और कनेक्ट करके देखेंगे क्या बनता है, तो आपका आंसर आना चाहिए एसिटल्डिहाइड साइनोहाइड्रीन। बना लोगे, क्या होगा, C S three C H, ढांचा नहीं बदलना आपको, स्केलेटन सेम रहना चाहिए। आपका O माइनस है, H लगाओ तो ये हो गया OH, और कार्बन प्लस है, यहाँ पे लगाओ साइनाइड CN, तो ये हो जाएगा acetaldehyde cyanohydrin, acetaldehyde cyanohydrin.
hydrine
Clear? ये बन गया आपका फर्स्ट टर्म के साइनोहाइड्रीन से आप क्या समझते हैं। लिखना क्या है, जब कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शन हाइड्रोजन साइनाइड से कराते हैं बेस की प्रेजेंस में, तो हमें साइनोहाइड्रीन प्राप्त होता है। एक ही कार्बन पे CN और OH हो तो उसको साइनोहाइड्रीन बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं।
नाउ नेक्स्ट आपके पास है एसिटल। एसिटल कैसे बनाएंगे? एल्डिहाइड ले लो या कीटोन ले लो, आपने ले लिया कार्बोनाइल कंपाउंड, ठीक है। एसिटल के लिए आपको एल्डिहाइड लेना पड़ेगा, तो हमने ले लिया R C double bond O H. जब हम एल्डिहाइड की रिएक्शन कराएंगे अल्कोहल से in presence of dry H C L, तो अल्कोहल और एल्डिहाइड, तो आपको समझ में आ गया क्या एलिमिनेट होगा, वाटर।
Water.
और यहाँ आपका आंसर होगा ओ आर और ओ आर, ठीक है।
O R.
So this is acetal.
Acetal.
Clear? Ketone लोगे तो कीटल नाम आएगा और एल्डिहाइड लोगे तो एसिटल नाम आएगा। ये आपका हो गया सेकंड क्वेश्चन। थर्ड है सेमी कार्बेजोन। अब आपको सेमी कार्बेजोन क्या होता है? सेमी कार्बेजोन आप क्या करो, कार्बोनाइल कंपाउंड, एल्डिहाइड ले लो, कीटोन ले लो, इसकी रिएक्शन कराओ। कैसे इसकी रिएक्शन कराओ? N H two N H C double bond O N H two, इसको बोलते हैं semi carbazoide. This is semi carbazoid. तो जब हम कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन सेमी कार्बेजॉइड से कराएंगे, ये वाटर एलिमिनेट हो जाएगा और बाकी जो आपका कंपाउंड बनेगा सी डबल बॉन्ड एन, फिर N H C double bond O N H two, इस कंपाउंड को आपको बोलना है सेमी कार्बेजोन। क्लियर? अब आप एल्डिहाइड लोगे तो एल्डिहाइड सेमी कार्बेजोन, कीटोन लोगे तो कीटोन सेमी कार्बेजोन। तो आपको जीन का जोन करना था तो ये हो गया सेमी कार्बेजोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एल्डोल। इसको बंद कर देना अंदर से। फोर्थ नंबर पे है एल्डोल। अब बताओ एल्डोल कैसे बनेगा?
Aldehyde और कीटोन।
हम्म, देखो एल्डोल टर्म जो है, एल्डोल टर्म आपको मिली है एल्डिहाइड, एल्डोल टर्म आपको मिली है एल्डिहाइड और ऑल मतलब अल्कोहल। तो ऐसा कंपाउंड जिसका फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड भी हो अल्कोहल भी हो, दोनों होने चाहिए, ठीक है। तो एल्डोल जो है वो आपको मिलता है कंडेंसेशन रिएक्शन, संघनन अभिक्रिया द्वारा।
एल्डोल आपको मिलेगा कंडेंसेशन रिएक्शन के थ्रू, संघनन अभिक्रिया द्वारा। करना क्या है, तो आपको लेना है एल्डिहाइड, लाइक मैंने ले लिया acetaldehyde, C H three C double bond O. संघनन मतलब आपको चाहिए दो मॉलिक्यूल, और एल्डोल कंडेंसेशन के लिए किसी एक में अल्फा हाइड्रोजन उपस्थित होना जरूरी है, है ना। आपने एल्डोल संघनन कराना है, दो कंपाउंड चाहिए, दो कार्बोनिल कंपाउंड चाहिए, है ना, लेकिन किसी एक के पास कंडीशन क्या है, अल्फा हाइड्रोजन होना जरूरी है, ठीक है। तो हमने ले लिया एक एसिटल्डिहाइड, यहां से हमें उठाना है इसका फंक्शनल ग्रुप, एक और एसिटल्डिहाइड, लेकिन यहां से हमें उठाना है अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है। तो एल्डोल आपको उठाने दो कार्बोनिल यौगिक, चाहे तो दो एल्डिहाइड चाहे दो कीटोन, है ना, लेकिन एल्डोल बनाना है तो कीटोन मत लो, एल्डिहाइड लो, ठीक है। और यहाँ आपको चाहिए डाइल्यूट बेस, रिएक्शन आपकी होगी डाइल्यूट बेस की प्रेजेंस में। करना कुछ भी नहीं है, सिर्फ अल्फा हाइड्रोजन को फंक्शनल ग्रुप से मिला लो। जो आपका अल्फा हाइड्रोजन है उसको जोड़ दो फंक्शनल ग्रुप से, तो ये अल्कोहल बन जाएगा, देखो OH, और ये कनेक्ट हो जाएगा। तो आपका जो कंपाउंड है वो कुछ ऐसा, C S three C H O H C H two C double bond O H. तो अगर ध्यान से देखो तो लास्ट वाला ग्रुप एल्डिहाइड है और ये वाला अल्कोहल है, तो एल्डॉल, एल्डिहाइड अल्कोहल एल्डॉल। तो हम चाहे तो इसको शॉर्ट में लिख देते हैं एल्डॉल, और चाहो तो इसका आईयूपीएसी नाम लिख दो। तो आईयूपीएसी नाम क्या बनेगा, लॉन्ग चेन देखो वन टू थ्री फोर। दो फंक्शनल ग्रुप होते हैं, जो जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसका सफिक्स आता है अनुलग्न, ठीक है, और जो कम इंपॉर्टेंट है उसका प्रीफिक्स आएगा, ठीक है। तो अब मुझे चाहिए अल्कोहल का प्रीफिक्स। अल्कोहल का प्रीफिक्स होता है हाइड्रोक्सी और एल्डिहाइड का सफिक्स होता है अल, ए एल अल, ठीक है। तो अब आपको नाम लिखना है तो आप लिखेंगे थ्री हाइड्रोक्सी, है ना, थ्री हाइड्रोक्सी, टोटल कार्बन चार है तो ब्यूटेन और सफिक्स है अल, तो थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेन, क्लियर। तो पहला बन गया साइनोहाइड्रीन, है ना। एल्डिहाइड या कीटोन की रिएक्शन किससे करानी थी, एच सी एन से। दूसरा बन गया एसिटल, आपको रिएक्शन करानी है, एसिटल मतलब एल्डिहाइड ही लेना है, रिएक्शन करानी है अल्कोहल से। सेमी कार्बेजोन, तो आपको लेना था सेमी कार्बेजॉइड। फोर्थ एल्डोल, तो यहाँ पे कंडेंसेशन है, संघनन है, और दो एल्डिहाइड क्योंकि आप एल्डोल बनाना चाहते हो डाइल्यूट बेस की प्रेजेंस में। नेक्स्ट है हेमी एसिटल। अब पहले तो हमने एसिटल लिया, अब है हेमी एसिटल। तो भाई ये रिएक्शन दो स्टेप्स में कंप्लीट होती है।
है ना। तो अगर हमसे कोई कहे कि हेमी एसिटल बनाओ तो आप एल्डिहाइड तो ले ही, क्योंकि एसिटल है मतलब एल्डिहाइड, कीटल है मतलब कीटोन, तो हमें लेना है एल्डिहाइड। पहली बार रिएक्शन एक अल्कोहल से कर, in presence of dry HCl, ठीक है।
Dry HCl.
तो सी डबल बॉन्ड आपका स्प्लिट होना है ओ पे, तो ओ नेगेटिव कार्बन पॉजिटिव, यहां से पॉजिटिव में खाली H प्लस मिलेगा, ओ आर माइनस, ठीक है। अब आपको रिएक्ट करने के बाद प्रोडक्ट बनाना है, तो ये कुछ ऐसा है, ओ के साथ लगा दो H, C पे लगा दो ओ आर, तो इसका नाम है हेमी एसिटल। क्लियर? हेमी मतलब आधा, क्योंकि ये रिएक्शन दो बार चल रही है ना, एक बार कराई तो हेमी एसिटल, वापस करा दोगे मान लो अगर आप इस रिएक्शन को ड्राई HCl की प्रेजेंस में वापस किससे कराते हो, अल्कोहल के साथ, तो ये OH और H वाटर फिर निकल जाएगा, तो ये कुछ ऐसा बनेगा। एल्डिहाइड तो एज इट इज, यहाँ पे भी क्या आएगा OR और यहाँ पे भी क्या आएगा OR। यहाँ हमने डैश लिया है तो ये डैश और इधर भी डैश, तो इसको हम बोलेंगे एसिटल। तो जब आप कार्बोनाइल कंपाउंड या एल्डिहाइड की रिएक्शन एक बार अल्कोहल से कराते हो तो हेमी एसिटल, और दो बार कराते हो तो एसिटल, ठीक है। नेक्स्ट है तुम्हारे पास ऑक्सिम। ऑक्सिम याद रखना है आपको C double bond N O H, clear. कोई भी पूछ ले कि भाई ऑक्सिम क्या है, तो ऑक्सिम है C double bond N O H, मतलब ऑक्सिम यानी आपको रिएक्शन करानी है N H two O H से। सीधा सीधा आंसर याद होना चाहिए कि अच्छा ऑक्सिम बनाना है मतलब कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन आप करा दो N H two O H के साथ, तो आपको लेना है कार्बोनिल कंपाउंड यानी सी डबल बॉन्ड ओ, आपको रिएक्शन करानी है N H two O H, बस क्या होगा, वाटर एलिमिनेट हो जाएगा, हमारा आंसर आएगा C double bond N O H, ये है ऑक्सिम।
O H. Water eliminate.
अब अगर आप एल्डिहाइड लेते हैं, एल्डिहाइड की रिएक्शन हाइड्रोक्सिल एमीन से कराओ तो
Water निकल जाएगा।
वाटर निकल जाएगा। इस बार हमारा आंसर है एल्डोक्सिम, है ना, एल्डिहाइड का ऑक्सिम बनेगा तो हम कहेंगे ये है एल्डोक्सिम, ठीक है।
Aldoxime.
एसिडिक मीडियम में रहते ही लोग, सॉल्ट अमोनिया डेरिवेटिव। और अगर आप कीटोन रखेंगे, कीटोन की रिएक्शन हाइड्रोक्सिल एमीन से कराएंगे, फिर वाटर एलिमिनेट हो जाएगा और आपका आंसर रहेगा कीटॉक्सिम।
Ketoxime.
तो ऑक्सिम आते ही दिमाग में ख्याल आना चाहिए C double bond N O H, ठीक है, इस चीज को पकड़ लो, C double bond N O H, इसको हम बोलते हैं ऑक्सिम। एल्डिहाइड लेंगे एल्डॉक्सिम, कीटोन लेंगे कीटॉक्सिम। अब एन ओ एच कहाँ से आएगा? तो एन एच टू ओ एच से आएगा। एन एच टू ओ एच को आपको पढ़ना है हाइड्रोक्सिल एमीन, ओ एच है हाइड्रोक्सिल, एन एच टू है एमीन, तो ये है हाइड्रोक्सिल एमीन। क्लियर है? साइनोहाइड्रीन किससे बनता है? एच सी एल। एसिटल किससे बनता है?
Alcohol.
Alcohol. Semi carbazone,
Semi carbazole.
semi carbazoid, N H two N H C O N H two. Aldol किससे बनेगा?
L
कंडेंसेशन, ठीक है। हेमी एसिटल किससे बनेगा? अल्कोहल, लेकिन रिएक्शन एक बार, एसिटल में दो बार, ऑक्सिम में N H two O H. Now students ketal, तो जैसे एसिटल बनाया एल्डिहाइड लेके, कीटल बना दो कीटोन लेके, ठीक है। तो आपको इस बार क्या करना है? कीटोन, आपको क्या करना है? कीटल बनाना है। आप ले लो ketone, R C double bond O R, ठीक है, और आप रिएक्शन करा दो अल्कोहल के साथ in presence of dry H C L. क्या एलिमिनेट होगा? वाटर, बस, और आपका आंसर तैयार, ketal, O R and O R, this is ketal. Clear? इसमें भी ऐसा हो सकता था, अगर आप एक बार कराओगे तो हेमी कीटल और दो बार कराओगे तो कीटल, और अगर डायरेक्ट कराओगे शॉर्टकट तो कीटल। क्लियर? तो अगर कोई पूछे कीटल मतलब वापस रिएक्शन किससे कराई हमने? Alcohol. Now students imine, imine मतलब आपको रिएक्शन करानी है अमोनिया, ठीक है। अगर मैं कहूं इमीन बनाओ, एट्थ पॉइंट, ठीक है, तो आप ले लो कार्बोनाइल कंपाउंड और इसकी रिएक्शन कराओ अमोनिया के साथ, तो ये वाटर एलिमिनेट हो जाएगा। आपका answer C double bond N H, इसको आपको पढ़ना है इमीन। अगर आप लेते हैं एल्डिहाइड, लाइक आपने लिया R C double bond O H और अमोनिया, तो होगा क्या? फिर वाटर गया, तो आपका आंसर ये कुछ ऐसा C double bond N H, इसको बोलेंगे एल्डीमीन।
और कीटोन लोगे तो कीटामीन, एल्डिहाइड लोगे एल्डीमीन, कीटोन लोगे कीटामीन। तो इमीन मतलब आपको रिएक्शन करानी है किससे? अमोनिया। नेक्स्ट है आपके पास two four D N P derivative. Two four D N P, D N P होता है di nitro phenyl hydrazine. Two four D N P di nitro phenyl hydrazine. तो अगर आपसे कहा जाए कि डी एन पी क्या है, तो पहले तो डी एन पी का फुल फॉर्म, डी एन पी है two comma four di nitro phenyl hydrazine, two four di nitro phenyl hydrazine, ठीक है। और इसको हम बोलते हैं Brady reagent. Clear? Carbonyl compound की रिएक्शन जब हम Brady reagent two four di nitro phenyl hydrazine से कराते हैं, टू फोर डाई नाइट्रोफिनाइल हाइड्रेजीन, तो हम कहेंगे वाटर एलिमिनेट, और आंसर है C double bond N N H phenyl two और फोर पे डाई नाइट्रो। आंसर है two four di nitro phenyl hydrazone, है ना। इसको तो अपन शॉर्ट में लिख देंगे डीएनपी। और आंसर जो बनेगा अगर एल्डिहाइड है तो aldehyde two four di nitrophenyl hydrazone या फिर ketone two four di nitrophenyl hydrazone. तो सिर्फ पूरे नाम के आगे लास्ट में बस इतना सा आएगा हाइड्रोजीन का जोन, तो ये हो गया हाइड्रेजोन। क्लियर? अब इसमें कलर भी है, ये जो प्रोडक्ट बनता है या तो ये होता है येलो, या ये होता है ऑरेंज, या फिर क्या होता है रेड। तो जो प्रोडक्ट बनेगा उसका कलर या तो पीला, नारंगी या लाल, इसलिए हम इसको डीएनपी टेस्ट बोलते हैं। Clear? Next, Schiff base. Schiff base मतलब आपको रिएक्शन करानी है एल्काइल अमाइन। आपको R N H two alkyl amine से रिएक्शन करानी है कार्बोनाइल कंपाउंड की, तो आपको मिलेगा शिफ बेस। ध्यान रखना शिफ रिएजेंट अलग है। शिफ रिएजेंट होता है मेजेंटा डाई, उसमें जब हम एसओ टू गैस पास करते हैं तो आपको एक कलरलेस सॉल्यूशन मिलता है। जब आप उसमें एल्डिहाइड मिलाते हो तो पिंक कलर आता है, तो शिफ रिएजेंट टेस्ट है, है ना। लेकिन ये वो नहीं है, ये है शिफ बेस, मतलब आप कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शन अमाइन से कराओ।
आर एन एच टू, वापस वही वाटर एलिमिनेट हो जाएगा, तो आपको इस तरह का आंसर मिला। अब ये इमीन तो है, C double bond N H क्या पड़ा था, इमीन है ना, और एन के साथ क्या लगा हुआ है, एल्काइल, तो एन एल्काइल इमीन, चाहे एल्डीमीन या कीटामीन, ठीक है।
Amine. Alkyl.
और जो फेमस नाम है इसका वो है Schiff base Schiff Shar, clear, Schiff base Schiff Shar, है ना। तो ये आपको याद करना पड़ेगा। अगर आपसे पूछे कि लो भाई साइनोहाइड्रीन, तो आपको दिमाग होना चाहिए एल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन कैसे करानी है, H C N, cyanohydrin.
H C N.
Acetal कैसे बनाएंगे, अल्कोहल, एल्डिहाइड और अल्कोहल।
Alcohol.
फिर semicarbazone, formula N H two N H C O N H two.
Semi N H two N H C O N H.
Aldol कैसे बनाएंगे,
Aldehyde और अल्कोहल।
दो एल्डिहाइड है ना, दो एल्डिहाइड का कंडेंसेशन। हेमी एसिटल अल्कोहल से रिएक्शन एक बार, यहाँ पे दो बार। ऑक्सिम कैसे बनेगा, क्या भाई ऑक्सिम कैसे बनेगा, N H two O H से रिएक्शन, हाइड्रोक्सिल एमीन। कीटल कैसे बनेगा, कीटोन की रिएक्शन किससे, अल्कोहल। इमीन किससे बनेगा, एन एच थ्री, अमोनिया से रिएक्शन, ठीक है।
N H two.
डीएनपी अपने आप में डीएनपी टेस्ट है, नाम क्या है, ब्रेडी रिएजेंट।
Brady.
और डीएनपी का full form
Two four di nine phenyl hydrazine.
two four di nitro phenyl hydrazine, two four di nitro phenyl hydrazine. और शिफ बेस कैसे बनेगा, एल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन कैसे करानी है, अमाइन आर एन एच टू, ये बनेगा शिफ बेस। क्लियर, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन है जिसमें दस क्वेश्चन है। चलो नेक्स्ट तो सिंपल है, आपको इन कंपाउंड का आईयूपीएसी नाम देना है। तो देखो सबसे पहले है सी एच थ्री, फिर सी एच, ब्रैकेट में सी एच थ्री मतलब ऊपर नीचे कहीं लिख दो, ठीक है।
ऊपर नीचे।
फिर सी एच टू, फिर सी एच टू और फिर सी एच।
C H two C H two C H O.
अब फंक्शनल ग्रुप ये है एल्डिहाइड, है ना, इसको कम से कम नंबर देना, ये नंबर वन ही देना है क्योंकि इसके अलावा तो कोई ग्रुप है नहीं, ठीक है।
One.
तो पहला काम था लॉन्ग चेन सेलेक्ट करो, इसको नंबर वन दो, तो हमने नंबर वन दे दिया। तो मेरे को पता है चेन तो पाँच की बन रही और यहाँ पे चलना ही पड़ेगा फोर पे। क्या लिखा है फोर पे, मिथाइल, तो आपको लिखना है फोर मिथाइल, लॉन्ग चेन में पांच कार्बन, पेंटेन और सिंगल बॉन्ड है तो पेंटेन, और एल्डिहाइड का सफिक्स होता है एल, है ना, तो पेंटेनेल या पेंटेनल ऐसे भी लिख सकते हो, फोर मिथाइल पेंटेनल।
Methyl.
ठीक है, अल मतलब एल्डिहाइड, एल मतलब भी एल्डिहाइड। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो C H three C H two C double bond O, तो ये लिख दिया C H three C H two C double bond O. फिर है C H C two H five, तो ये C H C two H five. ठीक है, ब्रैकेट में दो पर नीचे कहीं सेट करो। फिर C H two C H two C L, तो C H two C H two और सी एल। चलो अब फंक्शनल ग्रुप तो कीटोन है, लॉन्ग चेन सेलेक्ट करो। लॉन्ग चेन में देखो यहां से चलना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन ये क्लोरीन वाला कार्बन भी आ जाएगा चेन में, तो ये चेन सेलेक्ट करें। तो लॉन्ग चेन तो हमारी बन गई सीधी, नीचे नहीं जाएंगे, क्लोरीन को लेना जरूरी है। ठीक है, अब कीटोन एक दो तीन नंबर पे आ रहा है और यहां से चले तो एक दो तीन चार नंबर पे आ रहा है। तो पहला rule functional group minimum number, यूं नहीं वन पे क्लोरो है तो वहां से चले, नहीं, मिनिमम नंबर टू तो फंक्शनल ग्रुप, अब वन ही आ रहा है तो कोई बात नहीं। तो ये one two three four five six, ठीक है। अब आप चल लो, तो सिक्स पे क्या है,
Chloro. Chloro.
क्लोरो, तो सिक्स पे क्लोरो, ठीक है। फोर पे क्या है, इथाइल, सिक्स क्लोरो हो गया, फोर इथाइल हो गया।
Ethyl.
लॉन्ग चेन में आपके पास है छह कार्बन, तो हेक्सेन और कीटोन कितने पे है, तीन पे, तो हेक्सेन थ्री ऑन, तो six chloro four ethyl hexane three one, ठीक है।
तीन पे।
चलो नेक्स्ट, इनके भी आईयूपीएसी बताने, बनाओ। C S three C H double bond C H, C H O मतलब एल्डिहाइड, ठीक है।
Aldehyde.
तो लॉन्ग चेन तो सीधी है आपके पास, फंक्शनल ग्रुप को मिनिमम नंबर यानी वन टू थ्री फोर, ठीक है।
चार। One two three four.
चार कार्बन के लिए हम लिखेंगे ब्यूट, टू पे क्या चल रहा है, ई, तो ब्यूट टू ईन, सफिक्स क्या है, अल, और आप चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं टू ब्यूटीनल, ठीक है, टू ब्यूटीनल या but two ene al.
But. Ene. Al.
Next है C S three C O मतलब सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, तो इसको ओपन स्ट्रक्चर लिखते हैं C S three C double bond O, then C H two, फिर C double bond O C H three, ठीक है। लॉन्ग चेन यहाँ पे भी सीधी है, तो और नंबरिंग कहीं से भी कर ले, है ना, तो वन टू थ्री फोर फाइव।
तो लॉन्ग चेन ऑफ कार्बन में है आपके पास पाँच कार्बन, तो पेंट सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पेंटेन। अब ये है कीटोन, सी डबल बॉन्ड हो गया, दोनों तरफ कार्बन है तो ये कीटोन, तो ओन कहाँ कहाँ पे है, टू पे फोर पे, तो pentane two four di one,
टू पे और फोर पे। Four di one.
Pentane two four di one. Clear? तो ये हो गया हमारा फोर्थ क्वेश्चन। पाँच कार्बन है ना, हाँ। चलो next fifth part, C H three C H C H three C H two, फिर सी, दो बार सी एच थ्री, फिर C double bond O and again C H three. ठीक है, नाउ लॉन्ग चेन
Six
सीधी हो गई, तीन और तीन छः।
हाँ।
अब देखो लेफ्ट से चले तो फंक्शनल ग्रुप नहीं है, मिथाइल है। राइट से चल रहे हो तो दो नंबर पे क्या मिल रहा है, कीटो, तो आपको राइट से चलना है, तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, यहाँ तक चलना है। ठीक है, इसके बाद मिथाइल कहाँ कहाँ पे, थ्री पे दो बार और फाइव पे एक बार, तो थ्री थ्री फाइव, तीन बार है तो tri, tri methyl.
एक बार। Five methyl
Total number of carbon six, hexane.
two one.
ठीक है, टू ऑन, तो अगर इसमें ओन आ रहा है ना तो इसका ई हट जाएगा, तो हेक्सेन टू ओ। ठीक है, three three five tri methyl hexane two O. चलो नेक्स्ट है C H three whole three, फिर सी। अब देखो ये सी है, C H three whole three, मतलब ये तीनों मिथाइल इस कार्बन से कनेक्टेड है। अब एक ही आएगा चेन के अंदर तो बाकी तो ऊपर नीचे रहेगा। तो C H three whole three C, तीन मिथाइल एक कार्बन पे कनेक्टेड है, तो इस तरह से लिखना है। Clear? After that C H two C O O H, तो ये हो गया सी एच टू, ये हो गया सी ओ ओ एच। ठीक है, अगेन लॉन्ग चेन, कितने कार्बन की,
तीन चार।
चार, चार कार्बन की बनी ना। ठीक है, एक दो तीन चार, ओके। नाउ वन टू थ्री फोर। अब मिथाइल कितने, दो है, थ्री थ्री डाई मिथाइल।
दो।
ठीक है, और सीधी चेन में कितने कार्बन है, चार। ब्यूटेन सफिक्स क्या है, ऑइक एसिड, तो ये बनेगा ब्यूटेनॉइक एसिड।
Clear? Three three dimethyl butanoic acid. Next, अब देखो ये सी एच ओ एल्डिहाइड, ये भी सी एच ओ एल्डिहाइड, और पी मतलब पैरा, सी सिक्स एच फोर। अब ध्यान से देखो, अगर मैं बेंजीन बना दूं तो ये है सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। अगर यहाँ एक वैलेंसी खाली करूं तो ये हो गया सी सिक्स एच फाइव, और पैरा मतलब यहाँ पे भी एक वैलेंसी खाली करो तो ये हो गया सी सिक्स एच फोर, है ना। सिर्फ अगर ये बनाते हो ना तो ये यहाँ मतलब दो वैलेंसी खाली है ऐसे, तो ये है सी सिक्स एच फोर। अब आपको दोनों जगह सी एच ओ लगाना है, तो ये दोनों जगह सी एच ओ, ठीक है। अब ये हो गया वन टू थ्री फोर। तो सबसे पहले तो लिखेंगे बेंजीन। अब एल्डिहाइड चेन के बाहर है, तो अगर एल्डिहाइड चेन के बाहर होता है तो इसको बोलते हैं कार्ब एल्डिहाइड। एक नंबर पे और चार नंबर पे, तो benzene one four di, benzene one four di carb aldehyde. बोलो बेंजीन है, एक और चार पे एल्डिहाइड है, aldehyde out of the chain हो तो कार्ब एल्डिहाइड। क्लियर? चलो यहाँ आपके दो क्वेश्चन कंप्लीट है, 8.1 और 8.2। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे।